हलो फ्रेंज आज हम 5 साल की बेबी का इसकट टॉप बनाएंगे यह बनाने के लिए मैंने यह दो कपड़े लिए हैं जो कि सूट के बचेवे कपड़े रहते थोड़े वो उसी में हम सुन्दर डिजाइन से टॉप इसकट बनाएंगे कि अधि मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए इस कटकी हमारी लेंद्ध होगी 14 इंच तो मैं 14 इंच पर एक निशान लगा दूंगी और कंप्रेटली हमारा गेर होगा यह टू पार्ट में है बत्तिस इंच 64 इंच हमारा टोटल हो जाएगा पूरा कपड़ा में जितनी भी प्लेट साईगी उतनी प्लेट कर लगा लूंगी यहां साम कप्राइब इसकेल की साहता से लाइन की चुए है यह गेर हमने कट कर दिया है अब आदा इंच इस तरह से और आदा इंच इधर आदा इंच इधर आदा इंच इधर यह बराबर बराबर करके हम पूरे में प्लेट्स लगा लेंगे यह हमारी प्लेट्स लगके तैयारे हैं अब हम यहां से कमट नाक लेंगे इतना बड़ा हम बैल्ट लेंगे बैल्ट हमारी बैल्ट के लंबाई हम उसके बराबर लेंगे उससे एक इंच जादा लेंगे क्योंकि एक इंच आदा-दा इंच दोनों सैट से सिलाई में चला जाएगा और यह चो तहेगी पांच इंच अब हम इस तरह से इसको उल्डिया उल्टा साइड को अंदर कर देंगे और यहां से हम इस तरह यहां से हम यह ओड कर यहां सिलाई लगा लेंगे और इस तरह पूरी में हम सिलाई लगा देंगे इस तरह यहां लगाने के बाद हम इस तरह से यह करके और इस तरह पूरा ओड देंगे यह तरह पैलट अटेच हो जाएगा और इससे अब हमें एक बार फीर से यहाँ इस तरह मोर के शिलाई लगा लेंगे यह सिलाई लगा है यह हमने इस तरह से इसे बेल्ट लगा लिया है हम इसमें हमारी कमर है 22 इंच कमर के हम लास्टिक लगाएंगे इसलिए हम यह थोड़ा थोड़ा सिलाई में चला जाएगा और इसे सिंग की साहिता से इस तरह हम इसके अंदर डाल देंगे इस तरह हम यह लास्टिक डाल लेंगे और यहां से हम इसे पक्का करके यहां से हम इसे पक्का कर लेंगे और नीचे तक पुरी सिलाई गेर में लगा देंगे इस तरह से यह हमारी स्कड़बन के तैयार है अब हम तॉप काटेंगे तॉप काटने के लिए हमें यह फोर फॉल्ट है इसे में कपड़े को एक जैसा कर लूँगी कि टॉप के लेंथ रहेगी हमारी 11 इंच यह 11 इंच और अधा अधा इंच हम उपर नीचे सिलाई के करण 12 इंच पर लेंगे लें लेंगे अधा है कि सारे चार इंच पर हम सोल्डर लेंगे और क्योंकि हम सोल्डर को उपर से ओठेंगे इसलिए हम पांच इंच पे मार्कर लगाएंगे अधा नीचे से हम आर्मोन देंगे चार इंच के गला मारा देगा डाई इंच दिप में हम जाएंगे तीन इंच पर अब मुका निशान दे देंगे इस तरह से और गले का भी हम गोलाई में देदेंगे चेस्ट हम साथ इंच पर लेंगे जोदादोने अठाविस चेस्ट हो है और कमर हमारी है साड़िक्षे पर हम निशान लगाएंगे चब्विस इंच हमारी कमर है यहां से हम इस तरह आदा इंच हमारा सिलाई हो जाएगा यह हम सिलाई आ जाएगी इसे मैं कट कर लूगी आदा इंच हम मैं आप मास देके इसे राउंड शेट में कट कर लेंगे अब हम यहां कंदी पर शिलाई लगा लेंगे और इसे यहां से इसा बारिक आर्मोल पहम इस तरह यहां पर बारिक फरके यहां पर पूरे पर राउंड शिलाई लगा देंगे यह इस तरह से हमने कर लिया है अब हम इसे इस तरह से रखेंगे बराबर इससे यहां इस तरह रखेंगे हम निशान लगा लेगे कि यहां हमारा दो इंच वह यह डाए इंच पर रहेगा यहां सामिसे चार इंच पर इसे कट कर लेंगे इस चार इंच पर इस तरह से और आदा इंच उटने कर रहेगा यहां सारे चार इंच पर बढ़ेगे कि यहां से और यहां से उनी से कट कर लेंगे गले में पूरी तरह सिलाई लगा लेंगे यहां यहां पर मैं इस तरह से रख दूंगी इसे सिलाई पूरी तरह लगा लेंगे यह हमने सिलाई लगा लिए अब यहां पर मैं छोटे-छोटे बारी-बारी कर देंगे इस तरह हम कर देंगे यह हमारा बराबर इस था इसलिए हम बिल्कुर प्रॉब्लम नहीं है यह इस एक जिसा रख कर सिलाई लगा ली है अब हम इसे इस तरह से पलट लेंगे तो यह जो उल्टा हिस्सा था वो पिछे चला गया और इसका उल्टा था वो नीचे की साइड आ गया इस तरह से हम कर लेंगे हट लगाने के बाद हमारा यह हीचाता नहीं है यहां से हम फिर एक सिलाई बिल्कुल एक जैसी इसलाई हो ऐसा जाण के धिरे-धिरे लगा लेंगे उप लिए नहीं और देंगे यह हम इस प्रकार से बारी और देंगे यह हमने इस तरह से इस पर पूरे पर लगा लिया है अब हम इसे उल्टा करके इधर दोनों तरफ सिलाई लगा लेंगे और नीचे इस तरह से बारी गेर उट लेंगे यह हमारी इसका टाप बनके तैयार है यदि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो आप लाइक कीजिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इससे सब्स